Pi Visa card start in some countries. हाँ दोस्तों, आप सबने सही सुना, pi network का जो वीज़ा कार्ड है कुछ कंट्रीज़ के अंदर स्टार्ट हो चुका है और इसका मैं प्रॉपर आप सभी को प्रूफ दिखाने वाला हूँ। प्रमोशंस एंड एडवर्टाइजमेंट के बारे में आप सभी को पता चलेगा कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या चल रहा है। पाई की जो टैक्सी सर्विसेज है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। बाइंग एंड सेलिंग के रिगार्डिंग भी कुछ अपडेट्स आ चुके हैं। वेब 3.0 एनएफटी के बारे में आपको पता चलेगा, कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं वो भी मैं आप सभी को क्लियर करते हुए दिखाऊंगा। उसके साथ कुछ सरप्राइजेस भी हैं जो वीडियो के बीच में या एंडिंग में आप सभी को देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस एक रिक्वेस्ट है कि शुरू से लेके आखिर तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी देखोगे कि हर दिन हमें pi network के प्रमोशंस वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से pi network की जो ग्रोथ है डेली बेसिस पे बढ़ती रहती है। अब हम चलते हैं अगले अपडेट की तरफ और ये जो डेटा आ चुका है पाई ब्लॉक एक्सप्लोरर के थ्रू आ चुका है और यहाँ पे माइग्रेशन स्पीड की बात की जाए जो कि इंक्रीज होती हुई हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पे आप खुद भी जाके पाई ब्लॉक एक्सप्लोरर पर चेक कर सकते हो। जैसे 14 सेकंड्स पहले का डेटा यहाँ पे शो हो रहा है, 32 सेकंड्स पहले का है, जो भी अभी लेटेस्ट डेटा होता है सब कुछ यहाँ पे अपडेट होता है, पेमेंट्स वगैरह होती है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और ये ही अच्छी चीज़ है pi network की जो ट्रांसपेरेंसी होती है। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ और यहाँ पे बात की जा रही है पाई टैक्सी सर्विसेज के बारे में। पाई के जो टैक्सी सर्विसेज हैं वो भी स्टार्ट हो चुकी है कुछ कुछ कंट्रीज़ के अंदर, जैसे चाइना के अंदर हमें देखने को मिलता है, कोरिया के अंदर हमें देखने को मिलता है, इंडिया के अंदर भी देखने को मिलता है, एनसीआर के अंदर, दिल्ली एनसीआर की मैं बात कर रहा हूँ। बट ये मोस्टली मैं आपको बता दूँ, ये प्रमोशनल पर्पसेस के लिए बहुत ही लिमिटेड ऐसी टैक्सीज़ है जो अलग अलग कंट्रीज़ के अंदर है जो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रही है। इनका बस यही मोटिव है कि pi coin को हर जगह पे बेसिकली आप यूज़ कर सकते हो, ये बताना ये चाहते हैं, ठीक है। जैसा कि आप देखोगे अगर आप इस वाली टैक्सी को यूज़ करते हो और आप pi coin को माइन करते हो तो यहाँ पे आप अगर पेमेंट करोगे तो यहाँ पे ये एक्सेप्टेबल है, बट ये लिमिटेड है। जिस तरीके से अभी आप ओला उबर देखते हो इंडिया के अंदर, तो इस लेवल पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, इसमें टाइम है। बट यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि pi coin के बदले आप कोई भी चीज़ कर सकते हो, जैसे टैक्सी सर्विसेज भी आप देखते हो, डिस्पेंसरी, हॉस्पिटल सर्विसेज भी आप देखते हो, ठीक है, स्पा सर्विसेज देखते हो, और भी बहुत सारी चीज़ें आप देखते हो। चाहे आपको नेसेसरी आइटम्स चाहिए, एक्सपेंसिव आइटम्स चाहिए, हर जगह पे ये वैलिड है, ठीक है। अभी के हिसाब से ऑनगोइंग प्रोसेस की हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे अलग अलग कंट्री के अंदर इसका जो वैल्यूएशन है हमें डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग्स पे चीज़ें चल रही है, क्योंकि इसका रियल वैल्यूएशन अभी आया नहीं है, क्योंकि ये लॉन्च नहीं हुआ है। I hope so कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ जो कि चाइना की तरफ से आ चुका है। चाइना के अंदर ग्रोसरी स्टोर ओपन हो चुका है, जहाँ पे हमें हंड्रेड परसेंट pi network की पेमेंट्स देखने को मिल जाती है और हर एक कंट्री के अंदर pi network का जो जी सी वैल्यूएशन है उसको सपोर्ट किया जाता है। यहाँ पे हमें क्यू आर कोड देखने को मिल जाता है, जिस तरीके से नॉर्मल शॉप्स में देखने को मिलता है, और ऐसा एक लोकेशन के अंदर नहीं हो रहा, बहुत सारे डिफरेंट लोकेशंस के अंदर हो रहा है। pi network की यहाँ पे प्रॉपर शॉप्स तो ओपन हो ही रही है, उसके साथ जो पुरानी शॉप्स वगैरह हैं वहाँ पर भी हमें pi network की पेमेंट्स अनेबल होती हुई देखने को मिल जाती है। कहीं पे हंड्रेड परसेंट है, कहीं पे फिफ्टी परसेंट आपको पाई की फॉर्म में पेमेंट करनी है, कहीं पे फिफ्टी परसेंट आपको जो नॉर्मल फिएट करेंसी है उसमें पेमेंट करनी है। यहाँ पे हमें एक और शॉप देखने को मिल जाती है जो कि चाइना के अंदर ही है और अभी के टाइम में एक लाख से ऊपर ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर pi network की जो शॉप्स वगैरह हैं वो स्टार्ट हो चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे आप सभी को इंटरफेस थोड़ा चेंज होता देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे मैनेज देखने को मिलता है और टेस्ट नेट देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे वॉलेट की बात की जा रही है, लिखा गया है the interface for selecting coins into the wallet has been change, ठीक है। जो सेलेक्टिंग करना होता है कॉइन्स को, उसका जो इंटरफेस है वॉलेट का अभी थोड़ा चेंज हो चुका है। और यहाँ पे लिखा गया है hopeful the Pi web three wallet will launch soon, ठीक है। pi network का जो वेब थ्री वॉलेट है फ्यूचर में हमें लॉन्च होता हुआ देखने को मिलेगा। तो pi network धीरे धीरे करके हर एक चीज़ को इम्प्रूव कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे वेब थ्री में लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके साथ और भी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ये इंप्रूव करेगा, N F T related, metaverse, gaming को लेके या और भी चीज़ों को लेके ये इंप्रूव करने वाला है, क्योंकि ओवरऑल यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, तभी pi network अच्छे तरीके से लॉन्ग टर्म में सस्टेन वगैरह कर पाएगा। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ और ये अपडेट आ चुका है पाई ब्रिजेस की तरफ से। यहाँ पे लेटेस्ट ऐप वर्जन का अपडेट की बात की जा रही है कि क्या क्या चीज़ें इन्होंने अपडेट करी है। लिखा गया है Pi Bridge releases latest app version with powerful improvements. तो यहाँ पे हमें अभी जो लेटेस्ट वर्जन देखने को मिलता है 1.5.4 देखने को मिलता है, जो कि अवेलेबल हो चुका है। इस चीज़ को जाके आप अपडेट कर सकते हो और जो न्यू एक्सपीरियंस है आप इस चीज़ के मज़े ले सकते हो। यहाँ पे की फीचर्स की बात की जाए जो कि न्यू अपडेट के अंदर है, ऑप्टिमाइज हो चुका है you x and you आई, आपको इंटरफेस बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है। V N D deposit and withdrawal आपको देखने को मिलेगा वी एन डी की फॉर्म में, ठीक है। डिपॉजिट भी कर पाओगे और विड्रॉल भी कर पाओगे। एनहेंस सिक्योरिटी यहाँ पे लिखी गई है, सिक्योरिटी को भी और एनहेंस किया गया है और न्यू अदर फीचर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे करके यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ों को अपडेट किया जा रहा है और यहाँ पे पी टू पी के बारे में बताया जा रहा है। Pi Bridge also revealed that the commission policy will soon apply to other services, ठीक है। जो कमीशन पॉलिसी है अदर सर्विसेज के अंदर भी आपको एप्लीकेबल होती हुई देखने को मिलेगी, such as P to P trading and swap, ठीक है। और इसके अंदर पी टू पी की बात की जाए जो कि ट्रेडिंग है उसके साथ स्वैप के अंदर बात की जा रही है, ठीक है। तो ये भी फ्यूचर में आपको अपडेट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि डॉरिस इन पाई की तरफ से आ चुका है। और यहाँ पे मीटिंग कॉन्फ्रेंसेस की कुछ लेटेस्ट अपडेट्स चल रहे हैं कि अभी हाल फिलहाल के अंदर इंटरनेशनल लेवल पे क्या चल रहा है। तो आप देखोगे चौदह जुलाई का यहाँ पे बताया जा रहा है जो कि बार्टर सिस्टम है और यहाँ पे लोग बहुत ही क्रेजी लेवल पे चीज़ों को स्टार्ट कर चुके हैं। और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस की चीज़ों को शो किया जा रहा है, जहाँ पे डेली बेसिस पे जो हमें बार्टर सिस्टम देखने को मिल जाता है, चाहे हम नेसेसरी प्रोडक्ट्स की फॉर्म की बात करें जो कि ग्रॉसरी आइटम्स होते हैं या जो एक्सपेंसिव आइटम्स होते हैं वो भी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ की बात की जाए, चौदह जुलाई की बात की जाए, two children schools bags with fifty percent Pi and fifty percent successful with जो भी करेंसी होती है वहाँ की। तो यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिल जाता है, जैसे स्कूल बैग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। और प्रॉपर पेमेंट का यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी शेयर किया जा रहा है किस हिसाब से पेमेंट्स की जा रही है, तो कि फिफ्टी परसेंट पाई की फॉर्म में है और फिफ्टी परसेंट हमें फिएट करेंसी के अंदर देखने को मिल जाता है। और डॉरी इन पाई भी इस चीज़ का प्रमोशन अच्छे लेवल पे करती हैं और भी डिफरेंट कंट्री के जो पाइनियर्स हैं वो भी डेली बेसिस पे जो इसके प्रमोशंस हैं करते रहते हैं। और यहाँ पे हमें एक अगला अपडेट देखने को मिलता है मलेशिया की तरफ से, वहाँ से भी बहुत अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। जी से सपोर्ट तो कर ही रहे हैं, उसके साथ यहाँ पे यू एस टी बार्टर भी देखने को मिलता है, ठीक है। मतलब यू एस टी के अंदर इसका वैल्यूएशन की बात की जा रही है प्रॉपर। यहाँ पे पहले तो एड्रेस शो किया जा रहा है कौन से शॉप पे ये एक्सेप्टेबल है और क्या क्या देखने को मिलता है वो आपको मैं स्क्रीन पे दिखा चुका हूँ। एट्टी परसेंट कैश की फॉर्म में आपको यहाँ पे पेमेंट करनी है और ट्वेंटी परसेंट पाई की फॉर्म में, ठीक है। उसके साथ यहाँ पे आप देखोगे एक पाई का जो वैल्यूएशन है पॉइंट नाइन डॉलर के आसपास हमें देखने को मिल जाता है। कहीं पे एक डॉलर भी है, कहीं पे तीस डॉलर भी है, कहीं पे सौ डॉलर भी है। डिपेंड करता है कि कौन सी कंट्री के अंदर है, बायर एंड सेलर के बीच में क्या म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग्स है, उस हिसाब से हमें इसके वैल्यूएशंस देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ और भी मैं फुटेज आप सभी को दिखा रहा हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख पाओगे किस तरीके से पेमेंट्स वगैरह को किया जा रहा है। और ये सारी चीज़ें ऑफलाइन बेसिकली हो रही है, जो भी बार्टर सिस्टम की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। अगर आपको ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म से कोई प्रोडक्ट मंगाना है तो वो भी आप इजीली मंगा सकते हो। pi network के चार पाँच ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि अच्छे खासे अभी हाल फिलहाल के अंदर रन कर रहे हैं और धीरे धीरे करके इनके और भी पार्टनरशिप कोलैबोरेशंस भी आपको फ्यूचर में देखने को मिलने वाले हैं। अब हम दोस्तों बात करने जा रहे हैं जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था पाई वीज़ा कार्ड के बारे में। और यहाँ पे पहले मैं आप सभी को फुटेज दिखा दूँ तो इस वाली फुटेज के अंदर आपको देखने को मिलता है pi network लिखा गया है और यहाँ पे वीज़ा कार्ड की बात की जा रही है। प्रॉपर आपको लोगो देखने को मिलता है, यहाँ पे चिप भी देखने को मिल जाती है, ठीक है। और हर तरीके से बेसिकली यहाँ पे दिखाया जा रहा है किस टाइप का आपको ये कार्ड देखने को मिल जाता है। जो भी नॉर्मल कार्ड्स होते हैं उसी तरीके से आपको pi network का कार्ड देखने को मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे लिखा गया है the Pi Visa card is now available in several countries, congratulations to Pi community in these countries for being committing to best crypto project in human history. तो देख पाओगे कि कुछ कंट्रीज़ के अंदर हमें ये देखने को मिलता है, जैसे कि कोरिया के अंदर, चाइना के अंदर हमें ये चीज़ देखने को मिलती है, बट ये बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है, ये बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब कि कहीं पर भी जाके आप पेमेंट्स नहीं कर सकते, बहुत ही लिमिटेड है। और यहाँ पे मैं आपको ये चीज़ें क्लियर कर दूँ कि ये मोस्टली प्रमोशनल पर्पजेज़ के लिए सब चीज़ें की जा रही है। आई होप आपको ये चीज़ अंडरस्टैंड हुई होगी। एंड गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ और यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं केवाईसी के बारे में कि अभी क्या चल रहा है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे एक पाइनियर ने शेयर किया है, जैसा कि टोटल हम वैलिडेशंस की बात करें छः हज़ार नाइन्टी वन के आसपास देखने को मिलता है, जिसमें सक्सेसफुल जो वैलिडेशंस हुए हैं पाँच हज़ार नौ सौ चौवालीस के आसपास हो चुके हैं। एटी टू बेसिकली पेंडिंग है, रुके हुए हैं। बट यहाँ पे एक्यूरेसी की हम बात करें तो नाइन्टी नाइन परसेंट के आसपास की हमें एक्यूरेसी वगैरह देखने को मिल जाती है। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था, आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलता है नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।